उत्तर प्रदेश में नई सरकार आने के बाद माना जा रहा था कि गौशालाओं के दिन बोरेंगे लेकिन महीनों बीतने के बाद भी गौशालाओं की स्थिती दैनी बनी हुई है सरकार ने अवैद बूचर खानों पर शिकंजा कशना शुरू कर दिया था जिसके बाद प्रदेश में खुले घूमरे पश्वों की संख्या बढ़ गई जगे जगे गौशालाओं खोलने गौध पादों को बढ़ावा देने आधी का काम तेजी से होने का दावा किया जा रहा है पर सीम योगी के गड़ और उनके पूर्व संसदिय छेत्र गोरकपुर्ग से सटे जनपद मौव में गौशाला बधाल पड़े है जनपद में दो रची स्टड गौशालाएं हैं जहां पश्वों को चारे के संकट का सामना करना पड़ रहा है यहां के प्रबंदकों की माने तो योगी सरकार में 14 महीने से उन्हें कोई अनुदान नहीं मिल रहा है जिसकी वज़े से कई गाएं भुकमदी के कगार पर पहुँच रही है जनपदमव के कोटवाली थाना छेतर के दसेई पोखर छेतर में स्थित दशको पुराना श्री गोपाल गौशाला जिला प्रशाशन एवं प्रदेश सरकार की उपेक्षा का सिकार हो चुकी है हालाद ये है कि पूर्व की कई सरकारों में गौशालाओं के लिए मिलने वाले फंड के लिए आवेदन तो किया जाता था लेकिन फिर सरकारी सबसीडी नहीं मिली शी गोपाल गौशाला के प्रबंध तक बाबुलाल अगरवाल कहते हैं कि सरकार की तरफ से गोशाला को कोई सहयोग नहीं दिया जा रहा यदि सरकारी सहयोग मिले तो गाउं को भर पेट 4 मोहिया कराया जा सकेगा सरकारी अनुदान के सवाल पर उन्होंने बताया कि योगी सरकार के 14 महीने के कारकाल में भी अनुदान नहीं मिला गौशाला में गाउं की देखरेक करने वाले गड़े शर्मा ने बताया कि सरकार की तरफ से कोई साहता नहीं मिलने से गाउं की देखबाल ठीक तरीके से नहीं हो पा रही है वो सालों से लोगों से चन्ना मांग कर गाउं की देखरे कर रहे हैं प्रदेश की योगी सरकार यदि अभी भी सुद लेती है तो गौशालाओं की स्थिती सुधारी जा सकती है वही इस संबंद में अपर निदेशक पशुपालन विभाग की डॉक्तर जीसी दुवेदी ने बताया कि अनुदान के लिए फाइल साशन के गौश सेवा आयोग को भेजी गई है जल्दी पशुओं के देखने के लिए अनुदान मिल जाएगा और बहुत उम्मीद है और आज अगर यह स्योग मिलता सरकारी अंदान कुछ भी मिलता तो जो आज हमारी चंता है जो चंदा लेके पाल रहे हैं जो चंदा लेके हम पाल रहे हैं वो साथ दूग नहीं हो सकती थी और जो आज चुटता घूम रही हैं गाये या जो भी दुदारू और जो जो जिनने हम गौम आता मानते हैं अगर भूम रहे तो उन्हें भी हम रख सकते थे जो आज बताओ अशा भी उन्हें कहा आपको कि गोशर्ण गोस्यवा आयोब एक ऐसी स्रस्था है और जो सेवा आयोब का जो कारे जर्ने का पद्धत रहे तो पश्पार्वल विवा के माद्यक से थे जहां तक अभी आपने का कि एक कार्योजना एस्ट्रियम को भेजी गए तो एस्ट्रियम को केवल जमीन के आवर्टन आधिका ही जो उसका पार्ट है वही उनके अधीन आता है सेश जो अनुदान देने के लिए प्राज़ान है वो जब तक बीपियार हमारे अस्टारिश अस्ट्रियम के बारा है उसको भूल लेंकर नहीं कर दिया जाए जब तक हम आपने उनके पर जोशालक के छंपा जो है उसका आधिर नहीं कर दें